हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का CHAHAL ACADEMY YouTube platform पर। प्रीवियस क्लास में हमने मुद्रास्फीति के बारे में डिस्कस किया था कि मुद्रास्फीति क्या है और मुद्रास्फीति के प्रकारों के बारे में। आज हमें डिस्कस करना है कि मुद्रास्फीति, जिसको सामान्य शब्द में या सामान्य भाषा में महँगाई भी बोलते हैं, कि उसको मापते कैसे हैं, मेजरमेंट ऑफ इन्फ्लेशन। सामान्यतः मुद्रास्फीति को मापने के लिए दो इंडेक्स का प्रयोग किया जाता है, सीपीआई और WPI. CPI consumer price index, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। हम्म, चलिए आज की क्लास में हम डिस्कस करते हैं कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक या Consumer Price Index क्या होता है। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक सीपीआई एक सांख्यिकी उपाय है जिसका उपयोग समय के साथ घरों द्वारा उपभोग की जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं के औसत मूल्य स्तर में परिवर्तन को ट्रैक करने के लिए किया जाता है। देखो, इस चीज को ना हम एक एग्जाम्पल समझते हैं, बहुत ध्यान से आप लोगों को ये समझना है। जैसे कोई प्रोडक्ट है, माने कोई प्रोडक्ट है, उसके 2012 में उसका जो प्राइस था उस प्रोडक्ट का वो 100 रुपए था, कोई भी प्रोडक्ट, और 2024 में उस प्रोडक्ट का प्राइस हो गया है 120 रुपए। तो निश्चित रूप से कितने रुपए की, अ, कितने मूल्य में बढ़ोतरी हुई है, तो 20 रुपए। तो अगर हम इसकी परसेंटेज निकालेंगे तो ये 20% आएगा, 20%। तो सीपीआई हो गया 20%। इतना ही आसान है इसको काउंट करना। हम्म, अब देखो यहाँ पर आपको एक छोटी सी बात और समझनी है। यहाँ तो मैंने सिर्फ एक प्रोडक्ट लिया है, लेकिन एक प्रोडक्ट के प्राइस बढ़ने से मुद्रास्फीति को डिफाइन नहीं कर सकते ना। ऐसा बिल्कुल हो सकता है कि एक प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ रहा हो, बाकी का नहीं बढ़ रहा हो, तो ये थोड़े बोलेंगे कि भाई इन्फ्लेशन जो है वो 20% हो गया कंट्री में। तो उसके लिए क्या किया जाता है कि एक बास्केट ली जाती है, एक टोकरी ली जाती है, उसमें कुछ आइटम्स ले जाते हैं, उन आइटम्स के मूल्यों में होने वाले परिवर्तन के औसत को फाइंड किया जाता है। डन प्यारे बच्चों, जैसे उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के सीपीआई घरों द्वारा खरीदी गई उपभोक्ता वस्तुओं और सेवाओं की एक टोकरी के मूल्य स्तर में परिवर्तन की माप है। एक टोकरी है, उसमें कुछ आइटम्स हैं और उन आइटम्स के मूल्यों में जो परिवर्तन हो रहा है उसके औसत को सीपीआई कहा जाता है। देखो आपको यहां पर ना कुछ चीजें समझनी है, जैसे नाम से क्या मतलब उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, मतलब उस मूल्य को इंक्लूड करना है जिसको उपभोक्ता पे कर रहा है। जैसे मैंने कोई प्रोडक्ट खरीदा या आप लोगों ने कोई प्रोडक्ट खरीदा, तो वो जो मूल्य है उसी में ही प्राइस को सीपीआई के अंदर इंक्लूड किया जाता है। <clears throat> अच्छा, इसमें एक कॉन्सेप्ट है, अगर आप लोग ध्यान से देखोगे, आधार वर्ष। सीपीआई के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक वस्तुओं और सेवाओं के एक सामान्य समूह के मूल्य के स्तर में परिवर्तन का अनुमान लगाता है, उन कीमतों की तुलना आधार वर्ष के दौरान उसी अवधि में मौजूदा कीमत से करता है। चलो इसको समझने की कोशिश करते हैं। अगर ये समझ में नहीं आया ना तो सीपीआई, अ, कैसे, अ, पब्लिश होता है ये आप नहीं समझ पाओगे। जैसे अगर मैंने कहा कि एक पर्सन है जिसका नाम ए है, और इसकी जो हाइट है वो काफी ज्यादा है, तो आपको लगेगा सर कितनी ज्यादा है। अब मैं कहूँ कि इसकी जो हाइट है वो आपसे ज्यादा है और माना कि आपकी हाइट छह फीट है, तो जैसे मैंने कहा कि आपकी हाइट छह फीट है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक बेंचमार्क सेट हो गया कि हाँ भाई ये जो पर्सन है ए, इसकी जो हाइट है वो छह फीट से ज्यादा है। तो आधार वर्ष कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक बेंचमार्क सेट करता है, हम्म? क्योंकि हम मूल्यों के परिवर्तन के औसत को निकालना चाहते हैं, तो मूल्यों के परिवर्तन का औसत तभी निकलेगा ना जब हम एक बेंचमार्क सेट करेंगे। बेंचमार्क कैसे? जैसे सीपीआई के लिए जो आधार वर्ष है वो 2012 है। सीपीआई के भी कुछ टाइप्स होते हैं, अभी हम डिस्कस करेंगे। अभी मैं बात कर रहा हूं कि सीपीआई ग्रामीण और शहरी संयुक्त, उसका जो आधार वर्ष है वो 2012 है। डन प्यारे बच्चों, माना कि 2012 में किसी प्रोडक्ट का प्राइस था सौ रुपए और 2024 में उस प्रोडक्ट का प्राइस हो गया एक सौ बीस रुपए। डन। तो यहां पर 2012 जो है वो एक बेंचमार्क को सेट कर रहा है जिसको आधार बनाकर मूल्यों में परिवर्तन निकाला जाता है। डन। चलिए नेक्स्ट पॉइंट कि सीपीआई कितने प्रकार का होता है। तो सीपीआई के चार प्रकार होते हैं, औद्योगिक श्रमिकों के लिए सीपीआई, कृषि मजदूर के लिए सीपीआई, ग्रामीण मजदूर के लिए सीपीआई और सीपीआई ग्रामीण शहरी संयुक्त। अच्छा, आप लोगों को लग रहा होगा यार इसके इतने सारे टाइप्स क्यों हैं? क्योंकि एक पर्सन है जो गांव में रहता है, हम्म, वो सेम प्रोडक्ट के लिए कुछ और प्राइस पे कर रहा है, एक पर्सन जो शहर में रह रहा है वो सेम प्रोडक्ट के लिए कुछ और प्राइस पे कर रहा है। आपको नहीं लगता कि प्राइस पे करने में डिफरेंस क्रिएट हो सकता है? तो उसी आधार पर इनको चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, औद्योगिक श्रमिकों के लिए, कृषि मजदूरों के लिए, ग्रामीण मजदूरों के लिए और सीपीआई ग्रामीण शहरी संयुक्त। आरबीआई जिस डेटा का यूज करता है मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए वो है सीपीआई ग्रामीण शहरी संयुक्त। तो ये मेन है, इस पर आपका ज्यादा ध्यान होना चाहिए, सीपीआई ग्रामीण शहरी संयुक्त। डन प्यारे बच्चों, इनमें से जो पहले तीन आंकड़े हैं वो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के श्रम ब्यूरो द्वारा संकलित किए जाते हैं, लेकिन जो चौथा आंकड़ा है सीपीआई ग्रामीण शहरी संयुक्त, वो सांख्यिकी एवं कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय, ministry of statistics and programme implementation, जिसको हम याद रखने के लिए मोस्टली बोलते हैं। इसके अंदर एक डिपार्टमेंट है जिसका नाम है एनएसओ, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। तो एनएसओ जो है वो इस फोर्थ को सीपीआई ग्रामीण शहरी संयुक्त को कंडक्ट करता है, ये आपको याद रखना है। डन प्यारे बच्चों, चलिए अब हम देखते हैं कि वो जो बास्केट है, हम्म, वो जो बास्केट है जिसमें कुछ आइटम्स हैं जिनमें मूल्यों के परिवर्तन का औसत हम फाइंड कर रहे हैं, उस उस बास्केट में कौन-कौन से प्रोडक्ट और किस तरीके से इंक्लूड किए जाते हैं। देखो ये मोस्पी मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स और प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन का डेटा है। हम्म, अब हो सकता है कि थोड़ा सा आपको जटिल लग रहा हो, लेकिन मुझे ये ऑथेंटिक लगा इसलिए मैंने इसको ऐड किया।
देखो, अगर मैं उस बास्केट की बात करूँ तो उसमें food and beverage, food and beverage जो है उसका जो परसेंटेज है सबसे ज्यादा है 45.86। मतलब अगर 100 प्रोडक्ट है तो उसमें से जो 45 प्रोडक्ट है वो फूड एंड बेवरेज से रिलेटेड है। अब देखो, आपको लग रहा होगा कि सर इसको याद कैसे रखें, थोड़ा सा बस दिमाग लगाना है। दिमाग कैसे लगाना है, क्योंकि एक जो उपभोक्ता है ना, जो कंज्यूमर है, वो सामान्यतः है जो उसकी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरी करने वाली चीज है वो उनको खरीद रहा है। हम्म? तो किस चीज से रिलेटेड है? फूड एंड बिवरेज से रिलेटेड। तो इसकी परसेंटेज 45.86% है। अगर इसमें क्लोथिंग एंड फुटवेयर की बात करें तो इसकी जो परसेंटेज है वो 6.53 है। अगर इसमें हाउसिंग प्रोडक्ट की बात करें तो उनकी प्रोडक्ट, उनकी जो परसेंटेज है 10.07% है। फ्यूल एंड लाइट की बात करें 6.84% है। डन प्यारे बच्चों। मिसलेनियस, इसकी जो परसेंटेज है वो 28.32% है 100 प्रोडक्ट्स में से। अगर मतलब एक पूरा डेटा लिया गया 100, वैसे इसमें आइटम 100 नहीं है, समझ रहे हो नहीं? हाँ, ये तो सिर्फ परसेंटेज के लिए है। तो ये एक डेटा है जो आप याद रख सकते हो। अगर आप इतना भी याद रखोगे ना कि 2024 के लिए इसमें जो सबसे बड़ा जो प्रोडक्ट है जिनको इंक्लूड किया गया है, जिनका सबसे ज्यादा रेशियो है, वो फूड एंड ब्यूरेज है। चलिए, एक पॉइंट और इसमें आपको याद रखना है कि ये जो औद्योगिक श्रमिकों के लिए सीपीआई है, श्रम ब्यूरो ने इसके आधार वर्ष में परिवर्तन किया है, हम्म, 2016 रखा गया है। और इसका जो आधार वर्ष है सीपीआई ग्रामीण शहरी संयुक्त का, इसका जो आधार वर्ष है वो 2012 है। तो प्यारे बच्चों, आज के लिए इतना ही। Thank you so much, thank you so much, thank you so much again. Keep learning, keep growing.